Hi guys, welcome to my channel. बहुत सारे लोग मुझे कमेंट करते हैं कि दी हमको बहुत ज़्यादा acne की प्रॉब्लम है और समर सीज़न में ये प्रॉब्लम और भी बढ़ जाती है। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही ज़्यादा यूनिक, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग रेमेडी शेयर करने वाली हूँ जो आपके acne को तो ख़त्म करेंगी, पिंपल के मार्क्स को भी ख़त्म करेंगी और आपकी स्किन में जो है बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज, आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ग्लो प्रोवाइड करेंगी। तो गाइस वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों को वीडियोस थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करा करें और भी अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो गाइस यहाँ पे जो है मैंने green tea ले लिया है। आपके पास जो भी green tea अवेलेबल है आपने उसको ले लेना है। मेरे पास यहाँ पे ये थी तो मैंने इसका इसका इस्तेमाल किया। Green tea जो होती है हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। ये फाइट करती है premature aging से और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है ये ट्रीट करती है acne को, आपकी स्किन को मॉइस्चराइज रखती है और redness को, irritation को ख़त्म करती है। तो green tea के हमारे स्किन पर बहुत सारे फायदे और समर में तो ये किसी वरदान से कम नहीं है। तो जो है green tea का पाउडर भी आप इस्तेमाल कर सकते हो।
वो भी आता है पाउडर।
मेरे पास ये था तो मैंने ये ले लिया, आपके पास जो भी अवेलेबल है आप वो ले सकते हो। तो यहाँ पे जो इसका पाउडर निकलता है इसको बस हमने यहाँ पे ले लेना है। अच्छा गाइस, green tea के जो है हमारे स्किन पे बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये हमारे स्किन से जो है ना acne के मार्क्स को भी ख़त्म करने में हेल्प करता है और सबसे इम्पोर्टेंट वक्त से पहले जो एजिंग आ जाती है उसको भी ये रोकता है और green tea की वजह से हमारे स्किन पे बहुत सारे फ़ायदे हैं।
चीज़।
गाइज उसके बाद जो है यहाँ पे मैंने मार्केट वाला कर्ड ले लिया है। एक चम्मच के करीब जो है आपने कर्ड को इसमें ऐड करना है। कर्ड जो है दही आ, हमारी स्किन को मॉइस्चराइज रखता है और सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ है कर्ड जो है प्रिवेंट acne, ये जो है स्किन को लाइटन करता है, आपकी स्किन को मॉइस्चराइज रखता है। और जो इस कर्ड की सबसे अच्छी बात है, अगर आपकी अनइवन स्किन टोन हो गई है उसको भी जो है ये बहुत सही करता है, आपकी स्किन को लाइटन करता है। एक चम्मच के करीब जो है मैंने इसमें कर्ड को ऐड कर लिया है। गाइज उसके बाद यहाँ से एक चम्मच के करीब जो है मैंने राइस फ्लावर को ले लेना है। राइस फ्लावर जो है वंडर exfoliator की तरह काम करता है। ये एक्सेस ऑयल को ख़त्म करता है। अगर हम जो है समर सीजन में कोई बहुत ज़्यादा चीज़ फेस करते हैं तो वो है स्वेटिंग की प्रॉब्लम। एक्सेस ऑयल जो हमको निकलता है उसको ये ख़त्म करता है और ये आपकी स्किन को रिपेयर करता है। अगर आपकी स्किन सन से डैमेज हो रखी है तो उसको भी ये बहुत अच्छी तरीके से रिपेयर करता है। आपकी स्किन में एक बहुत ही अमेजिंग ग्लो ऐड करता है। राइस फ्लावर हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। Rice flour tighten your pores and tones your your skin. तो यहाँ पे जो है आधा चम्मच के करीब जो है मैंने राइस फ्लावर को ले लिया है। अच्छा गाइस, इस रेमेडी को आपने बना के बिल्कुल भी नहीं रखना है, आपने जैसे इसको बना लेना है वैसे ही जो है आपने इसका इस्तेमाल करना है।
गाइस हमारा लास्ट एंड फाइनल इंग्रेडिएंट है लेमन। लेमन हमारे स्किन से तेज़ी से मैल काटता है और लेमन में होता है भर भर के विटामिन सी। लेमन जो है हमारे स्किन को ब्राइटन अप करता है, हमारे स्किन को लाइटन करता है। लेमन के हमारे स्किन पे बहुत सारे फ़ायदे हैं। तो यहाँ पे कुछ कतरे ही जो है मैंने इसमें लेमन के ऐड कर लिए हैं। अगर आपको लेमन सूट नहीं करता तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो। उसके बाद ये सारी ही चीज़ों को जो है हमने अच्छी तरीके से मिक्स करना है। अच्छा गाइस, इसमें जो है आपने वाटर का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आपको ऐसा लगे कि बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो गया है तो आपने इसमें थोड़ा सा कर्ड को और ऐड कर लेना है। गाइस, प्लेन वाटर को बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है, जितना ज़रूरी है कर्ड को जो है उतना ही आपने। उसके बाद ये सारी ही चीज़ों को जो है हमने अच्छी तरीके से मिक्स करना है। मैं आप लोगों को बता दूं, ट्रस्ट मी गाइस, अगर आपको जो है बहुत ज़्यादा acne की प्रॉब्लम है या जो है पिंपल्स आके जो बहुत ज़्यादा निशान रह जाते हैं तो उसमें भी ये बहुत इफ़ेक्टिवली वर्क करता है। ये थ्री इंग्रेडिएंट जो है, ये जो तीन से चार इंग्रेडिएंट मैंने आपको बताए हैं, ये हर जगह पे अवेलेबल होते हैं, हर किसी के घर में आपको बहुत ईजीली मिल भी जाएंगे। गाइस, ये रेमेडी बनाने में जितनी आसान है ना उतनी ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। अगर आपको बहुत ज़्यादा जो है पिंपल्स रह जाते हैं, पिंपल के निशान आ जाते हैं, अगर आपको टी जोन पे बहुत ज़्यादा ऑयल एक्सट्रैक्ट होता है, ये एक्सेस ऑयल को ख़त्म करता है, आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज और सॉफ्ट एंड ग्लोइंग स्किन देने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और जो हमने जो इसके अंदर green tea को ऐड किया है, green tea के हमारे स्किन पे इतने सारे फ़ायदे हैं। Green tea हमारे स्किन के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। ये जो है premature aging को जो है रोकता है, हमारे स्किन को ग्लो प्रोवाइड करता है और हमारे स्किन को ब्यूटीफुल एंड यूथफुल बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। कर्ड को हमने ऐड किया है, ये आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट एंड मॉइस्चराइज रखेगा, हाइड्रेशन प्रोवाइड करेगा। तो इसमें जितनी ही सारी चीज़ें हमने ऐड की है, ये बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग एंड बेनिफिशियल है आपकी स्किन के लिए। तो गाइस, इसका इस्तेमाल करने का तरीका भी बहुत ज़्यादा आसान है। सबसे पहले तो जो है आपने अपने क्लीन फेस पे इसको अप्लाई करना है। अगर आप इसको रात में सोते वक्त जो है अप्लाई करोगे और तो बहुत अच्छे रिजल्ट आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो यहाँ पे जो है आप पाँच से सात मिनट के लिए जस्ट ऐसे ही छोड़ देना है एंड then आपने हल्के हाथों से जो है इसको स्क्रब करते हुए, मसाज करते हुए निकाल देना है। अच्छा गाइस, इसके रिजल्ट बहुत ज़्यादा अमेजिंग है क्योंकि हमने इसमें चावल का आटे को जो है ऐड किया है। जो राइस फ्लावर होता है ये नेचुरल एक्सफोलिएट की तरह हमारे स्किन पे काम करता है, डेड स्किन सेल्स को रिमूव करता है। तो यहाँ पे जो है आपने पाँच से सात मिनट्स को पहले से इसे लगा के छोड़ देना है एंड then उसके बाद हल्के हाथों से इसको रब करते हुए निकाल देना है। गाइस ट्रस्ट मी, ये रेमेडी बनाने में जितनी आसान है उतनी ही ज़्यादा इफेक्टिव है। गाइस, अच्छी तरीके से हैंड को वॉश करने के बाद जो है आपको moisturiser लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। I hope कि वीडियो भी आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही हो। अगर ऐसा है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करा करें और भी अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video and subscribe us for more videos.